आइए सुनते हैं धारावाहिक नौशीन की पांचवी कड़ी। मूल उपन्यास पद्मा सचदेव, रेडियो नाट्य रूपांतरकार अमिताभ श्रीवास्तव, निर्देशन और प्रस्तुति काजल सूरी।
अब तक आपने सुना हसीना और फरहाद कुछ समय साथ बैठकर बातें करते हैं। तभी शाबान कमरे में आता है और बताता है कि कोई सरदार जी मिलने आए हैं। हसीना उन्हें बैठक में इंतजार करने को कहती है। जब हसीना देखती है कि ये तो हरनाम है जो इम्तियाज को अपने ट्रक से बम्बई लाया था, उससे मिलकर हसीना बहुत खुश होती है। इसी बीच इम्तियाज हिलाल और अमान के साथ घर लौट कर आता है और हरनाम को घर में पाकर हैरान हो जाता है और हरनाम से कहता है कि उसे यकीन नहीं हो रहा कि हरनाम आया है। सबसे मिलने के बाद हसीना के पूछने पर हरनाम अपने घर वालों के बारे में बताता है। हसीना फरहाद को अपने बचपन का बारामूला ट्रिप वाला किस्सा सुनाती है। बचपन की बातें सुनकर हरनाम अपने बचपन की यादों में गुम हो जाता है। हसीना बताती है कि किस तरह हरनाम और हसीना बचपन में फूफी को तंग किया करते थे। अब आगे।
भाईजान कहवा पी के मजा आ गया।
हम्म।
काफी दिनों के बाद इतना अच्छा कहवा पीने को मिला है।
तो एक एक प्याली और हो जाए।
अरे नहीं यार, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी निकलूंगा। वहां क्लीनर और लोडर मेरा इंतजार कर रहे होंगे।
चलो हम तुम्हें बॉम्बे सेंट्रल तक छोड़ आते हैं। हिलाल बेटा, हिलाल।
जी मामू जान।
आ, बेटा हरनाम मामू को बॉम्बे सेंट्रल छोड़ना है। आ, तुम चल पाओगे?
श्योर मामू। डैडी हम गाड़ी ले जाएं?
हाँ हाँ ले जाओ, चाबी वहां टेबल पर रखी है। हिलाल सुनो, गाड़ी संभल कर चलाना।
जी डैडी।
हसीना आपा नहीं दिख रही।
बलाई लग गई, लो आ गई मैं भी। हरनाम ये पैकेट संभाल कर रख लेना।
आपा ये क्या है?
अरे ज्यादा कुछ नहीं, रास्ते के लिए थोड़े पराठे हैं और कुछ सैंडविच, सब पैक कर दिए हैं।
अरे आपा ये तो बहुत सारे हैं।
हाँ दिल्ली तक का रास्ता बहुत छोटा है ना। हाँ? <laughs> अरे भाई साथ में तुम्हारा क्लीनर भी तो होगा। और हाँ अपना वादा याद रखना।
वादा? कौन सा वादा आपा?
लो इतनी जल्दी भूल गए? हरप्रीत को मुझसे मिलाने का वादा।
आ, हाँ हाँ अच्छा अच्छा वो वादा आप बेफिक्र रहो आपा, जल्दी ही लेकर आऊंगा उन्हें। अच्छा आपा, भाईजान, खुदा हाफिज।
आओ हरनाम।
अल्लाह हवाले। हिलाल, अमान, मैं ड्राई क्लीनिंग के लिए कपड़े निकाल रही हूँ बेटा। तुम लोगों को कोई कपड़ा ड्राई क्लीन तो नहीं कराना?
नहीं मम्मी, मेरे कोई कपड़े नहीं है ड्राई क्लीन के लिए। और हाँ, हिलाल भाई तो मामू जान के साथ मार्केट गए हैं।
ओह, मैं तो भूल ही गई थी। Thank you Aman.
Thank you किस बात का मम्मी?
फिर तुमने मुझे याद दिला दिया, मैं तो भूल ही गई थी। इम्तियाज का फिरन भी तो देना है ड्राई क्लीनिंग के लिए। अ, अमान बेटा, वहां बाथरूम में मामू का फिरन टंगा होगा, जरा ला देना बेटा।
जी अभी लाया मॉम। लीजिए मम्मी, मामू का फिरन।
हाँ।
और हाँ मम्मी, कल से मुझे भी सुबह सात बजे उठा दीजिएगा।
क्यों, तुम्हें क्यों उठना है जल्दी भाई?
कल से मैं भी हिलाल भाई के साथ प्रैक्टिस के लिए जाऊंगा। अरे ये क्या कर रही हैं मम्मी आप?
क्या
ये मामू के फिरन की जेबों की तलाशी? What is this mom?
<laughs> बेटा, जब भी आप ड्राई क्लीनिंग के लिए कपड़े देते हैं तो एक बार पॉकेट्स जरूर चेक कर लेते हैं, कोई इंपॉर्टेंट पेपर या पैसे ना चले जाएं धुलने को।
हम्म ओ अच्छा,
लो देखो क्या क्या निकल रहा है तुम्हारे मामू के फिरन की जेबों से।
अरे दिखाइए दिखाइए, नाना नानी की फोटो है।
नहीं नहीं, एक मिनट, इसमें तो इम्तियाज के साथ एक औरत और दो बच्चे हैं।
हम्म
हम्म, ये जरूर हाजरा होगी, इम्तियाज की वाइफ, मतलब तुम्हारी मुमानी।
अच्छा मम्मी, मैं फोन सुनकर आता हूं।
अच्छा, हम्म, ये इम्तियाज का बेटा होगा और ये उसकी बेटी। हम्म, फोटो थोड़ी धुंधली हो गई है, पर हाजरा देखने में खूबसूरत लग रही है। मैं बलाए लगूं बच्चों, तुम तो मुझे जानते भी नहीं होगे। मैं तुम लोगों की फूफी हूं, सगी फूफी। मेरे बाद ही तो तुम्हारा बाप पैदा हुआ था।
अरे ये, ये क्या मम्मी, आप फोटो से बात कर रही हैं?
बेटा, जिन लोगों से हम मिल नहीं पाते उनकी तस्वीरों से ही बात करके जी को थोड़ी तसल्ली हो जाती है। इतने बरसों में पहली बार अपने मायके में से किसी की तस्वीर देखने को मिली है।
मम्मी, आपने नाना नानी की कोई फोटो अपने पास क्यों नहीं रखी? जब भी उनकी याद आती उनकी फोटो से बात कर लेती। हमें भी तो नाना नानी की फोटो देखने को मिल जाती।
बेटा, उन दिनों वाइफ हस्बैंड का साथ साथ फोटो खिंचवाने का रिवाज नहीं था, इसलिए अब्बू अम्मी ने कभी एक साथ फोटो खिंचवाई ही नहीं।
अच्छा, तो अकेले अकेले नहीं खिंचवाते, आप लोगों के साथ फोटो खिंचवा लेते, जैसे मामू ने खिंचवाई, या फिर अलग अलग खिंचवा लेते और लोगों के साथ।
अमान बेटा, वो टाइम बहुत अलग था। श्रीनगर में टूरिस्ट्स की वजह से फोटो स्टूडियो तो बहुत थे, लेकिन लोकल लोग फोटो खिंचवाने स्टूडियो में बहुत कम जाते थे।
हम्म अच्छा,
और शाल वालों के खानदान के लोगों का तो जाने का सवाल ही नहीं उठता।
ओह।
<coughs>
हाँ बोलो शाबान मियाँ, क्या बात है?
<laughs> बीबी जी वो सालन तैयार हो गया है, एक बार चलकर देख लीजिए।
ठीक है, मैं आती हूँ। अच्छा सुनो शाबान, चावल साफ कर दिए थे?
जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो दूसरी गैस पर वो चढ़ा दो, मैं आ रही हूँ।
अच्छा।
अब, मम्मी ये फोटो मैं रख लूं?
तुम तुम क्या करोगे फोटो का? बेटा, मुमानी और बच्चों का फोटो है, मामू अपने पास रखना चाहेंगे।
ओ, मम्मी बस हिलाल भाई को दिखाकर फिर दे दूंगा।
ठीक है, मामू को दे देना। हाँ, और ये कागज भी रख लो, सब एक साथ मामू को देना।
ठीक है मम्मी। जी मम्मी।
अरे अमान, वो फोन किसका आया था अभी?
अब सॉरी मम्मी, बताना भूल गया, पापा का फोन था।
अच्छा।
कह रहे थे कि डिनर तक घर आ जाएंगे, और ये भी कह रहे थे कि रात में मामू को घुमाने जुहू चौपाटी ले जाएंगे। और आपको भी तैयार रहने को कहा है मम्मी।
अच्छा। ठीक है भाई, ठीक है।
<laughs>
नारियल पानी, नारियल पानी, नारियल पानी, नारियल पानी, नारियल पानी।
इम्तियाज, नारियल पानी लोगे?
हाँ हाँ भाई। <laughs> लीजिए साले साहब, ये है मुंबई का मशहूर जू बीच।
हाँ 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 भाईजान, यहाँ कितनी रौनक है।
हम्म।
और समंदर देखिए।
इम्तियाज, मुंबई की मुझे बस एक ही चीज पसंद है, समंदर।
हाँ आपा, पर यहाँ सब कुछ मैला मैला क्यों लगता है? भाईजान, वो एक मशहूर शेर है ना, वो हर शख्स परेशान सा क्यों है?
हम्म? सीने में जलन, आंखों में तूफान सा क्यों है, इस शहर में हर शख्स परेशान सा
आ, हाँ हाँ
परेशान सा क्यों है?
क्यों है। इसी की बात कर रहे हो ना?
<laughs> जी भाईजान, वैसे मेरे साथ न जाने क्यों ऐसा होता है, जहां मैं पानी देखता हूं डल लेक सामने आ जाती है।
साले साहब, क्या शाल वालों ने भी हाउस बोट खरीद लिए हैं? वैसे कश्मीर की मेहमान नवाजी का कहना ही क्या, जिस हाउस बोट में सैलानी ठहर कर जाता था वो हमेशा हमेशा के लिए उस घर का मेंबर हो जाता था।
हम्म।
जी जी।
हमारे घर में तो ना जाने कितने सैलानी शादियों में बुलाए गए और वो आए भी। दादाजी बताते थे कि वो एक बार शिमला में एक अंग्रेज सैलानी की बेटी की शादी अटेंड करने गए थे।
अच्छा सुनिए, कश्मीर की बातें तो होती रहेंगी, चलिए चलकर कहीं रेत पर बैठते हैं ना।
हम्म, जरूर जरूर, लेकिन पहले जरा नारियल पानी तो खरीद लिया जाए। साले साहब, बंबई में असली चीज ये नारियल पानी है, बाकी हर चीज में मिलावट है। <laughs>
भाईजान, मिलावट हो या ना हो, <laughs> पब्लिक तो खुश दिख रही है।
हाँ, ये तो दुरुस्त फरमाया तुमने भाई।
चलिए आइए ना।
हाँ चलिए, दोस्त तीन नारियल देना,
कौन सा सेठ, मलाई वाला या सादा?
मलाई वाला।
अभी देता है, एक मिनट में।
हम्म।
ये लो सेठ, तीन नारियल मलाई वाला।
हाँ शुक्रिया दोस्त। इम्तियाज जरा ये भाई नारियल पकड़ना।
हाँ ए, एक मुझे दे दो
लाइए लाइए भाईजान।
हाँ। आ, भाई कितने पैसे हुए तीन नारियल के?
फकत नब्बे रुपया सेठ।
आ, नब्बे रुपए।
हम्म।
लो भाई अपना ये सौ का नोट और दस रुपए मुझे लाओ लाओ लाओ।
जी ये लो सेठ।
हाँ शुक्रिया शुक्रिया। हम्म।
फरहाद उस तरफ़ चलकर बैठे। आ, उधर भीड़ कम है।
बेगम साहिबा मैंने पहले भी आपसे कहा कि पूछा मत कीजिए आप तो बस ऑर्डर दीजिए। हम तो आपके हुक्म के ताबेदार हैं।
अच्छा जी। क्या बात है।
चलिए आप आगे आगे और हम आपके पीछे पीछे। चलिए।
चलिए। चलिए चलिए।
वाकई भाईजान आपने दुरुस्त फरमाया था।
हम्म।
नारियल पानी सचमुच बहुत अच्छा था।
हम्म।
बस एक गलती हो गई।
क्या?
नारियल वाले से काफ़ी दूर चले आए अब इनकी मलाई वेस्ट हो जाएगी।
ओ
भाईजान मैं जाके मलाई निकलवा के लाता हूँ।
अरे नहीं भाई आराम से बैठो साले साहब। लौटते वक्त एक एक नारियल और ले लेंगे।
जी भाईजान।
ठीक है।
आप आप भाईजान के मशवरे के बारे में आपका क्या ख्याल है?
हाँ? कौन सा मशवरा?
हसीना हम दोनों नारियल पानी जैसे अहम मसले पर गंभीर चर्चा कर रहे हैं और आप हैं ना जाने कहाँ खोई हुई हैं।
ओ, मैं वो, वो उस फैमिली को देख रही थी।
वो जो उधर फ़ोटो खिंचवा रही है।
हाँ उस फैमिली में जो बच्ची है ना वो बार बार पानी की लहर से डरकर भागती है और उनकी फ़ोटो खराब हो जाती है।
हम्म। <laughs>
अरे हाँ इम्तियाज़ मैं तो भूल ही गई थी। आज तुम्हारा फिरन ड्राई क्लीनिंग के लिए दे रही थी तो उसकी जेब में से एक तस्वीर निकली तुम्हारी और बच्चों की।
जी आपा वो
अरे यार ऐसे शर्मा क्यों रहे हो? हसीना फ़ोटो में सिर्फ़ बच्चे ही थे या कोई और भी है?
हमारी भाभी जान भी है उसमें बेहद खूबसूरत है। इम्तियाज़ हमारे भतीजा भतीजी भी बहुत प्यारे हैं।
हम्म?
नाम क्या है दोनों के?
आपा बेटी का नाम शीरी है और लड़के का भी अच्छा नाम नहीं रखा है।
माशाअल्लाह। अच्छा अच्छा।
घर में सब उसे नन्हा कहकर बुलाते हैं।
शीरी बहुत प्यारा नाम है।
वो खुद भी बहुत प्यारी है।
हम्म।
सब कहते हैं आपा वो एकदम तुम पर गई है।
अच्छा।
सभी उसे हसीना कहते हैं।
अरे वाह।
अम्मी भी कहती हैं बिल्कुल हसीना पर है। आपा अब भी खानदान में बस एक ही लड़की है। चाचा के सभी पोते हैं।
और हमारी हाजरा भाभी कैसी हैं?
लो साले साहब तो फिर शर्माने लगे।
हाँ, अच्छी है। मेरा और घर में सभी का खूब ख्याल रखती है।
भाई तुम लोग बातें करो मैं अभी आया।
इम्तियाज़ हाजरा फूफी का ख्याल रखती हैं कि नहीं?
हम्म? फूफी तो बहुत प्यार करती हैं उससे। वो हाजरा को डॉक्टर साहब कहकर बुलाती हैं। क्या हुआ कि हमारी शादी को कुछ दिन हुए थे कि एक रात फूफी को खूब कसकर खांसी का दौरा उठा। हाजरा सारी रात उनके पास बैठी रही। उनकी छाती पर बाम मलती रही, सेक देती रही।
तब से हाजरा उनकी बहुत अजीज हो गई। फूफी की सेक्रेटरी भी हाजरा है और फेवरेट बहू भी। <laughs> फूफी कभी मौज में हो तो अपना कमरा बंद करके तिजोरी खोलकर अपने गहने हाजरा को दिखाती है।
अच्छा।
हर बार एक बात जरूर कहती हैं, मैंने अपना रानी हार अपनी हसीना को दिया, कड़े दिए, बालियां दी, अंगूठियां दी और दामाद को पैसे दिए।
क्या? अगर मैं श्रीनगर में होती तो सोने का वो सेट पहनकर न जाने कितनी ही शादियों में जाकर कहती, ये सेट मेरी फूफी ने मुझे दिया, पर यहां कहाँ पहनूं, बैंक के लॉकर में बंद पड़ा है। अच्छा इम्तियाज, फूफी हैं कैसी?
हम्म। अरे उन्हें क्या होगा, सारा दिन दंदनाती रहती हैं।
अच्छा।
अब्बा जी से उनकी जरा नहीं बनती, सामने पड़ जाएं तो एक तरफ से सिमट कर निकल जाती हैं।
हम्म
तुम्हारे घर छोड़ने में जो फूफी का हाथ था, उसके लिए अब्बा ने उन्हें कभी माफ नहीं किया।
हम्म।
अब्बा को पूरा यकीन है कि उन्होंने ही तुम्हें यह सब करने को उकसाया।
ना सुना, उन्होंने उकसाया तो नहीं, पर यह सच है कि अगर फूफी ना होती तो फरहाद से मेरी शादी कभी नहीं हो सकती थी।
हम्म।
फरहाद कहाँ होते ये तो पता नहीं, पर मैं यकीनन किसी नामी घराने की बहू बनकर सालन पकाया करती। <laughs>
<laughs> घर में सब लोग ये मानते हैं कि फूफी ने ही तुम्हें भाईजान से मिलवाया होगा, नहीं तो तुम तो बेहद शरीफ लड़की थी।
हुँ? ना, फरहाद से मुझे फूफी ने नहीं मिलवाया।
फिर फूफी को कैसे पता चला तुम दोनों के बारे में?
हाँ? ओह।
अरे क्या हुआ, तुम हंस क्यों रही हो? बोलो।
कुछ कुछ याद आ गया।
अरे क्या?
तुमने पूछा ना फूफी को पता कैसे चला, उसी से याद आया।
हम्म।
पता मैं बचपन से ही ना फूफी के साथ सोती थी।
अच्छा।
तुम तो जानते हो फूफी का पलंग कितना बड़ा है, हम कितने ही बच्चे उसमें आ जाते थे, लेकिन रात में उस पलंग पर फूफी के साथ सोने की इजाजत सिर्फ मुझे थी।
हम्म। <laughs>
बाकी बच्चे इस पर मुझसे हसद भी करते थे, ए तुम भी। <laughs>
तो फिर? हम्म?
तो फिर क्या,
आपा, तुम्हारे और भाईजान के बारे में फूफी को कैसे मालूम चला? तुम वो बता रही थी। <laughs> अब उस बात का फूफी के पलंग से क्या ताल्लुक?
बहुत बड़ा ताल्लुक है। अब मुझे <laughs> बचपन से ही नींद में बोलने की आदत है।
अच्छा।
<laughs> आज भी कभी कभी नींद में बड़बड़ाती हूँ। <laughs> तो एक दिन सोते सोते में ही मेरे मुंह से फरहाद का नाम निकल गया।
ओहो।
हो सकता है दो तीन बार नाम ले लिया हो मैंने इनका। बस जी, फूफी ने मुझे चुटिया से पकड़कर उठा दिया।
<laughs> अच्छा।
मुझसे बोली, ए ये फरहाद कौन है?
हाय, मैं आधी सोई आधी जगी टुकुर टुकुर उनका मुंह देख रही थी। उन्होंने मेरा कान उमेटते हुए जोर से पूछा,
कौन है ये फरहाद? जल्दी बता, जल्दी बता, नहीं तो अभी जाकर तेरे बाप को जगाती हूँ।
फूफी फरहाद है,
जरूर होगा, पर है कौन? बता तो सही।
वो मोहम्मद माजी का बेटा है।
सत्यानाश हो तेरा, अरे बिजली गिरे तुझ पर।
कौन मोहब्बत कर रहा है फूफी? तुम हर बात का बतंगड़ क्यों बना देती हो?
ये बतंगड़ है, ये तुम लोगों की आजादी का नतीजा है।
अब
या खुदा रहम रहम।
मैंने तो सिर्फ फरहाद को कॉलेज के सामने से जाते देखा और कोई बात नहीं है फूफी। खुदा के लिए मुझे माफ करो, मैं आज के बाद कभी तुम्हारे साथ नहीं सोऊंगी।
हैं?
वैसे भी ये पलंग छोटा पड़ता है,
अच्छा, तो तुझे अब ये पलंग छोटा पड़ रहा।
छोटा हो या बड़ा, अब मैं यहाँ नहीं सोऊंगी, नहीं सोऊंगी मैं।
बैठी रहो, बैठी रहो यहीं। अच्छा एक बात बताओ, क्या तुम्हें उससे मोहब्बत है? अरे बोल, मोहब्बत है उससे?
हाँ है फूफी। हाँ।
निकाह करेगी उससे?
इम्तियाज, मैं फटी फटी आंखों से फूफी को देखती रह गई। ऐसा लग रहा था मानो पहली बार सूरज की किरणों ने मेरे बदन को सहलाया था। मैं तसव्वुर भी नहीं कर पा रही थी, क्या ऐसा हो सकता है? मैं यही सोच रही थी कि फूफी का अगला सवाल तड़ से छड़ी की तरह मेरे बदन पर पड़ा।
तुम उससे कहाँ मिलती हो?
मिलती कहाँ हूँ फूफी, आज तक ढंग से दो बात भी नहीं हुई है हमारे बीच।
हम्म।
बस जब मैं कॉलेज से निकल कर तांगे का इंतजार करती हूँ ना, तो वो वहां से गुजरता है।
हसीना मेरी बच्ची, मेरी बच्ची, देख, इस घर का बेताज बादशाह तेरा बाप है और वो मोहब्बत का मतलब भी नहीं जानता। अरे इस घर में इश्क गुनाह है, बहुत बड़ा जुल्म है। तुम्हारे बाप ने शादियां तो चार की, पर मोहब्बत एक बार भी नहीं। हर कोई कर भी नहीं सकता। अरे ये तो इबादत है, हर किसी के बस की बात नहीं। तुम तो जानती हो मैं डिस्पी से मोहब्बत करती थी, वो भी मुझे चाहता था, पर तुम्हारे बाप को ये मंजूर नहीं था। उसने डिस्पी को जिस तरह भगाया, मैं जानती हूं। तेरे बाप के फतवे को मंजूर करके बैठ गई मैं, पर अब मैं इसे मजा चखाऊंगी।
फूफी,
तेरी माँ इसकी चौथी बीवी है। जब तुम्हारे पैदा होने की खुशखबरी लेकर मैं इसके पास गई तो जानती है जानती है इसने क्या कहा था?
क्या कहा था फूफी?
होठों से हुक्के के साथ ही गुड़गुड़ाते हुए इसके लफ्ज निकले थे। ये कौन बला मेरे लिए रखी थी? तब मैंने भी जलकर कहा था, अल्लाह तेरा शुक्र है, मैं अपनी इस भतीजी के लिए तेरा शुक्र मानती हूँ। घर में एक ही बेटी मैं हुई, एक ही तू है।
हाँ फूफी।
मोहम्मद शाबान, इलाही मंजिल वाले, तेरी नाक तो अब मैं कटवाऊंगी।
फूफी,
देखती हूँ तेरी वो मोटी भद्दी नाक अब कैसे बचती है।
फूफी ने अब्बू से अपना बदला ले लिया।
सुना, मैं आज तक ये तय नहीं कर पाई हूं कि फूफी ने अब्बू से अपना बदला चुकाया था या कि उसे मोहब्बत के जज्बे पर सचमुच यकीन था।
आपा, हम न जाने कितनी सारी गलत फहमियां पाले हुए थे। तुम्हारे पास आकर बहुत सारी सच्चाई जानने को मिल रही है।
सोना, ये तो इंसानी फितरत है। हमें लगता है जो हम जानते हैं उतना ही सच है।
फिर उस रात के बाद क्या हुआ?
बलाई लगाई। उसके बाद उसके बाद हुआ ये कि फूफी ने मुझसे फरहाद का जिक्र एक दफे भी नहीं किया।
तो भाईजान से आपका निकाह?
फूफी कब फरहाद के घर वालों से मिलाई, कब और कैसे उन्होंने हमारे निकाह की तैयारियां कर डाली, वाकई मुझे कुछ भी खबर नहीं थी। मुझे क्या, उन्होंने घर में किसी को कानों कान खबर नहीं होने दी। बस शादी से पहले वाली रात उन्होंने कहा था कल सुबह दरगाह शरीफ चलना है, और फिर फिर मुझे खूब प्यार किया था।
ये लीजिए, हमें लगा था कि साले साहब हमारे सामने अपनी शादी की बात करने में शर्मा रहे हैं और यहाँ तो हमारी ही शादी की बात चल रही है।
इम्तियाज जानना चाहता था कि हमारी शादी हुई कैसे। उस वक्त ये बहुत छोटा था ना।
अब <laughs>
भाईजान, आपा बता रही थी कि उन्हें यह खबर भी नहीं थी कि उनका निकाह होने वाला है। ये बताइए कि आपको खबर थी कि नहीं?
भाई, खबर तो हमें हो गई थी।
हम्म।
आपकी फूफी की सवारी जब हमारे घर आई तो मुझे लगा कि हसीना जी ने हमारी रपट लिखा दी है और फूफी वही शिकायत करने हमारे घर आई है। और जब हमें फूफी के सामने हाजिर होने का हुक्म मिला तब तो हमारा शक यकीन में बदल गया कि अब खैर नहीं। लेकिन जब हम कमरे में दाखिल हुए और देखा कि हमारे अब्बू और अम्मी बड़े मुस्कुरा मुस्कुरा कर फूफी से बातें कर रहे हैं तो हम चकरा गए।
अच्छा।
फूफी मुझे देखकर बोली,
तो तुम हो फरहाद,
जी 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 जी।
हमारी हसीना को खुश रखोगे ना?
जी जी जी।
बहुत प्यार से पाला है हमने उसे, हमारी इकलौती भतीजी है।
अब
कभी मालूम चला कि हमारी बच्ची तकलीफ में है तो वो हाल करूंगी कि तुम्हारी सात पुश्ते याद रखेंगी।
अब जी नहीं, मैं ऐसी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। तो साले साहब, एक तरफ इस बात की खुशी कि हमारी सात पुश्तें होंगी, इसका वायदा और इंतजाम तो फूफी कर रही हैं, लेकिन खुदा न खास्ता कहीं हमारी बेगम हमसे नाराज हुई तो उन सातों पुश्तों का क्या अंजाम होगा, इस बात का डर हमें सता रहा था।
अब समझ में आया, आप जो इतना ख्याल रखते हैं उसका ये राज है।
हम्म।
हाँ। भाईजान, ये आपके हाथ में क्या है?
हम्म। ओहो, लीजिए लीजिए, आप लोगों की बातों में भूल ही गया, मलाई निकलवा कर लाया हूं। <laughs> नोश फरमाइए।
हम्म,
लीजिए साले साहब, ये आपका नारियल और हसीना बेगम ये आपका, और ये जो
लाइए।
शुक्रिया,
बच गया वो मेरा।
शुक्रिया, शुक्रिया।
शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया।
हम्म,
वाह भाईजान, ये तो वाकई कमाल की चीज है।
हम्म।
हम्म, शुक्रिया साले साहब, हमारे साथ रहोगे तो ऐसे ही ऐश करोगे। <laughs>
तो भाईजान, फूफी ने एक ही साथ आपको खुशी और खौफ का एहसास करा दिया।
सिर्फ हमें नहीं, हमारी अम्मी और अब्बू को भी। खास तौर पर तब जब उन्होंने ये कहा कि निकाह के तुरंत बाद ही मुझे और हसीना को श्रीनगर से रुखसत लेनी होगी। मैं तो हैरान रह गया, हमारी अम्मी ये सुनकर बेहोश कैसे नहीं हुई। निकाह वाले दिन की अम्मी और अब्बू की बातचीत मुझे आज तक याद है।
ज़ेबा,
जी।
तुम समझ रही हो ना इस निकाह का अंजाम क्या हो सकता है?
हम्म। मैं तो मानती हूँ ये अल्लाह की मर्जी है और हमें इसमें दखल देने का कोई अख्तियार नहीं।
हम्म, भाई ये तो दुरुस्त फरमा रही हो, लेकिन बेटा बहू निकाह के बाद बंबई चले जाएंगे और हम बिरादरी के साथ उनके निकाह की खुशियां बांटने से तो महरूम रहेंगे ही।
हम्म।
मुमकिन है ये दोनों फिर कभी लौटकर श्रीनगर भी ना आए।
मैंने शाल वालों की बेटी देखी है, मेरे घर में वो चांद ना भी चढ़े। मैं तो अल्लाह से यही दुआ मांगती हूँ कि मेरे बेटे के कमरे में उसी की रोशनी हो।
अपने बेटे बहू को तो बंबई भिजवा दोगी, पर हम जो यहां रह जाएंगे अकेले, हमारा क्या होगा ये सोचा है? अब जल्दी करो, अब निकाह की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं, बस हम दोनों का इंतजार है। आओ आओ, चलो चलो।
चलो।
उस दिन मैंने महसूस किया कि अम्मी ज़्यादा बोल्ड हैं अब्बू से।
फरहाद, ऐसे मामलों में ना औरतें हमेशा मर्दों से ज़्यादा बोल्ड होती हैं।
जी ज़रूर, तभी तो लड़कियाँ पराए घर में जाकर कुछ ही दिनों में खाविंद और घर दोनों पर ही हुकूमत जमा लेती हैं।
ओह अच्छा अच्छा, आपका मतलब मैंने आप पर और आपके घर पर हुकूमत जमा रखी है।
हाँ। बेगम साहिबा, ऐसी बातों में हरदम किसी तीसरे इंसान की राय ले लेनी चाहिए। तो बताइए साले साहब, फैसला अब आपके हाथ में है।
जी जी।
भाईजान, आपके घर में तो बस एक की ही हुकूमत है।
देखा देखा, मैंने कहा था ना, साले साहब भी हम ही से इत्तेफाक रखते हैं।
इम्तियाज, मेरे भाई होकर तुम इस तरह से।
आप आ, मेरी बात तो पूरी होने दीजिए।
हम्म।
आप लोगों के घर में बस एक ही चीज की हुकूमत है, प्यार, मोहब्बत और खुलूस की।
हाँ भाई हाँ, खून खून होता है भाई, हम तो पराए हैं, हैं?
अरे नहीं,
अच्छा अच्छा, अभी एक्टिंग बंद कर दीजिए और जरा घड़ी पर नजर डालिए।
जी।
मेरे ख्याल से अब हमें घर चलना चाहिए।
अरे ओ हो हो, साढ़े ग्यारह बज गए।
हाँ।
ओ हो, वक्त कब गुजर गया पता ही नहीं चला। चलो भाई चलो।
क्या छुप करान?
अरे ये तो कोई हमारी जबान में बात कर रहा है।
इम्तियाज कहाँ जा रहे हो?
आपा देख के आता हूं कौन है।
रुको, हम भी आ रहे हैं। अरे भाई ये तो रुक ही नहीं रहा।
ले।
चलिए ना, हम भी चलते हैं। मुंबई में नया है, कहीं भटक ना जाए।
हाँ चलो आओ, चलो।
क्या छुप करान?
अरे ये तो मक्खन लाल है। हया मक्खन लाला, तावन जदा सुछुक जिंदगी।
हाँ?
हाय मक्खन लाला, है?
कौन? इम्तियाज, मेरे भाई।
अरे
इम्तियाज, गले लग जाओ।
मक्खन लाला, परवरदिगार शुक्र तेरा, लाख लाख शुक्र।
इम्तियाज,
मक्खन, मैंने तुम्हारे बारे में बड़ी बुरी खबर सुनी। शुक्र है अल्लाह का, मेरे गले लग जाओ। मैं तुम्हारे घर भी गया था मक्खन, भीतर बाहर सब दरवाजे बंद थे।
इम्तियाज भाई।
फिर किसी ने बताया कि तुम लोग दिल्ली चले गए हो। मक्खन लाल,
चलो घर चलते हैं, अपने दोस्त को भी ले चलो। चलो आए, आओ आओ।
मक्खन ये भाईजान है और ये हसीना आपा।
इम्तियाज, ये वही हसीना आपा है ना जो अरुंधति दीदी की सहेली थी?
हाँ हाँ हाँ।
आदाब आपा, आदाब भाईजान।
आदाब।
आदाब।
आपा, अरु दीदी मेरी मौसेरी बहन है।
चलो चलो मक्खन, घर चलते हैं, वहीं बातें होंगी।
हाँ वही।
चलो।
हाँ।
भाईजान आप पता बता दीजिए, मैं दो एक दिन में आ जाऊंगा।
अरे यार मक्खन, यहां मुंबई में खुद पहुंचना बहुत मुश्किल है।
<laughs> पता है यार इम्तियाज, पता है, लेकिन मैं यहाँ चार महीने से सड़कें ही नाप रहा हूँ। अब तो मुझे हर रास्ता आता है, मैं पहुंच जाऊंगा।
ठीक है मक्खन, ये लो मेरा कार्ड।
<laughs> शुक्रिया भाईजान।
यार ये बताओ, तुम यहां कर क्या रहे हो?
इंतजार इम्तियाज, इंतजार। एक प्रोड्यूसर हब्बा खातून पर लिखा मेरा नाटक लेने को तैयार है।
अच्छा,
हाँ, पर पांडुलिपि तो श्रीनगर में ही है ना।
मक्खन, मैं श्रीनगर जाते ही तुम्हारे घर चला जाऊंगा।
हम्म? हाँ?
चाबी दे देना, ढूंढ कर तुम्हें भेज दूंगा।
अच्छा।
बस ये बता देना कि स्क्रिप्ट घर में रखी कहाँ है।
अरे यार, चाबियां तो सब हमसायों के पास ही हैं इम्तियाज। अच्छा चलता हूँ यार, काफी रात हो गई है। अच्छा आपा, भाईजान, मैं चलता हूँ, जल्दी ही आऊंगा आपके घर।
जी जी, नमस्कार।
नमस्कार।
हाँ नमस्कार।
अच्छा मक्खन
चलो भाई, हम भी चले।
जी।
चलिए चलिए।
आपा, आपके कहवा में तो कश्मीर बसा है।
कश्मीर तो मेरी रूह में है हरनाम।
आपा, बहुत याद करते हैं आपको दारजी।
हरनाम पुत्र, जब हसीना छोटी हुई ना, तब मैं उसे इसी पहाड़ी के किनारे लाया था जहां आज तू खड़ा है।
हम्म। हाँ।
वो इस किनारे पर आते हुए बहुत डर रही थी, तो मैंने उससे कहा कि आजा पुत्र आजा, तू गिरेगी नहीं, देख नीचे देख क्या दिख रहा है तुझे। जानते हो उसने क्या कहा?
क्या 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 कहा दारजी?
तो उसने कहा, दारजी ये तो कोई दरिया है। तो मैंने कहा, नहीं बेटा, ये दरिया नहीं झेलम है। <laughs> आज भी वो दिन याद आता है ना पुत्र, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है।
हम्म।
<laughs> फिर मैंने कहा, हसीना पुत्र घर चल, हरप्रीत तुझे देखेगी तो बहुत खुश हो जाएगी। है? <laughs>
हाँ, बहुत याद आते हैं वो दिन।
हाँ आपा।
अभी आप सुन रहे थे धारावाहिक नाटक नौशीन की पांचवी कड़ी। मूल उपन्यास पद्मा सचदेव, रेडियो नाट्य रूपांतरकार अमिताभ श्रीवास्तव, निर्देशन और प्रस्तुति काजल सूरी। भाग लेने वाले कलाकार थे सुचित्रा गुप्ता, आदिल शेख, एस एम शरीफ, कीमती आनंद, नीरज शर्मा, राहुल दक्ष, डॉक्टर रितु राजपूत, अनीता जोशी, तिलक राज, राजेश कंबोज, दिनेश वर्मा और महेंद्र मेवाती।